हाई निशा, तुम ठीक हो न? थुड़ी परिशान लग रही हो. Actually अरणा जी, मेरे कुछ सवाल थे, पीरिट्स को लेगे. फिर तुम्हें जरूर तुम्हारी हल्प कर पाऊंगी? बताओ, कोई खास तकलीफ है. मेरे पीरिट्स कभी भी आ जाते हैं, मुझे क्या करना चाहिए? पीरिट्स के पहले दिन और अगले पीरिट के पहले दिन के बीच लगभग 28 दिन कर्याप होता है. ये हैं MC यानि मासिक चक्र का एक चक्र. पीरिट्स के पहले दिन से MC की गिंती शुरू होती है और अगले पीरिट्स के पहले दिन पे खतम होती है. खतम होने पर MC का नया चक्र शुरू हो जाता है. हर महीने MC की लंबाई में थोड़ा उतार चड़ा चलता है. 22 से 40 दिन के गैप को नॉर्मल मानते हैं. क्या तुम अपने पीरिट्स के इग्जाग टेट्स चनता हैं? हाँ याद रखने से तुम गल्दिया कर सकती हो. MC की देट्स, नोट या ट्रैक करना अच्छी आदत है क्योंकि अगर कोई असारहरन बदलाव हो तो तुम असानी से नोट्स कर पाऊगी. ये किसी बड़ी प्रॉब्लम का नक्षन हो सकता है, जैसे अनीमिया या PCOS. पर डेट्स हर महीं में नोट करना जंजट का काम नहीं है. आजकर MC कैल्क्लेट करने और मैस करने की भी ज़रुद नहीं. बस फटाक से अप टाउनलोड करो और प्राइविट में असानी से अपने पीरिट स्ट्राक कर लो. और कोई चिंता नहीं.